Hey guys, welcome back in YouTube channel Niku Choudhary reaction video. मैं हूं नताशा, बात करने जा रहे हैं हम lala Ji ka dhaba Anita ji और बसंती जी के बारे में। जैसा कि आपको पता ही होगा कि इनके घर में काफ़ी बड़ी controvers हो गई, लड़ाई झगड़ा मारपीट, पता ही नहीं क्या क्या चीज़ें हो गई है। उसके बाद में अलग अलग तरीके की पंचायत की जा रही है। अब आपको बता दें कि जिस दिन ये लड़ाई झगड़ा हुआ उस दिन उन्होंने पुलिस रिपोर्ट की थी, यानी कि लाला जी ने पुलिस रिपोर्ट की थी। पुलिस बयान लेने के लिए भी आई थी। जिस वक्त पुलिस बयान लेने के लिए आई थी उस वक्त जितने आदमी वहां पर मौजूद थे वो सभी बसंती के घर वाले थे, यानी कि बसंती की साइड से वो लोग आए हुए थे, जिसकी वजह से वो लोग सिर्फ बसंती का साथ दे रहे थे और बसंती को सही बोल रहे थे। वहीं पर जो लाला जी के बच्चे हैं वो उनसे लड़ना शुरू कर दिया और उनको बोल दिया आपको किसने बुलाया, हम आपको नहीं जानते। अब जिन लोगों को ये डाउट था कि बच्चे बदतमीजी कर रहे थे, I think वो डाउट क्लियर हो गया होगा, क्योंकि ये उन्हीं के घर वालों की तरफ से थे, बसंती के घर वालों की तरफ से थे, इस वजह से वो बसंती के ही फेवर कर रहे थे, सही बातें नहीं बोल रहे थे, जिस वजह से लाला जी के बच्चों को वहां पर आकर बोलना पड़ा। जिस पर काफ़ी लोगों ने कहा भी कि देखिए बच्चे कितने बदतमीजी से बोल रही है, ये है वो है। तो आज की जो वीडियो लाला जी की आई है उसमें ये चीज़ क्लियर हो गई कि वो लोग जो थे इन्हीं के साथ वाले थे, इस वजह से इस तरीके से बात की जा रही थी। अब आते हैं दूसरे मैटर पर। पूरा मैटर अब यहाँ पर क्लियर हो गया है कि आखिरकार चक्कर क्या है। चक्कर है प्रॉपर्टी का, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। दरअसल लाला जी और उनकी फैमिली ने एक वीडियो बनाई है जिन्होंने उन्होंने खुद ये बताया है कि जो बंटवारा हुआ था, जिस वक्त बंटवारा हुआ था उस वक्त दादाजी और उनके खुद के भाई यानी कि बसंती के भाई वहाँ मौजूद थे, उन्होंने बंटवारा किया था। जैसा उन्होंने कहा वैसा हमने बंटवारा कर लिया। हमने घर, हमें घर बनाना था, हमने अपने घर बना लिया। बल्कि मैंने ये भी कहा कि मैं तुम्हारे भी एक कमरे ड-, दो कमरे डलवा देता हूँ, पर इन्होंने मना कर दिया। उसके बाद में जब हमारा घर बन गया, सब कुछ हो गया, अब ये कहने लगे कि दोबारा से तुम घर बांटो, हिस्सा बांटो। तो अब हम क्यों बांटे जब हमने अपना हिस्सा खुद बनाया है। और यही बातें कुछ ऐसे घूम फिर कर यहाँ सामने आ रही थी पहले भी, जैसे कि हमने बताया था, क्योंकि लाला जी जो है ये दिल्ली में भी काफ़ी रहते हैं, तो शायद बसंती ये चाहती है कि ये लोग यहाँ पर ना रहे तो इनके हिस्से को हम यूज़ करें, हम लोग भी बना बनाया घर हमें यहाँ पर मिल जाए। इतना ही नहीं, जो बस लाला जी हैं उनकी बहनों ने भी काफ़ी कुछ पोल खोली है। आपको पता होगा कुछ दिन पहले दीपक की जब मृत्यु हुई थी उस वक्त जो बहनें आई हुई थी वो लाला जी के यहाँ पे ही बैठी हुई थी, जो बसंती है उनके यहाँ पर कम थी। उसका रीज़न भी अब सामने आ रहा है। बहनों ने खुल के बताया है कि भाई जब मेरे पिताजी को ज़रूरत थी, मैंने अपने पिताजी को पैसे दिए थे, भाई को भी पैसे दिए थे, लेकिन अब जब मैंने पैसे मांगने शुरू कर दिए तो वो लोग मुकर गए। इसके बाद में जब दीपक के जो है उनकी मृत्यु हो गई, मैंने पैसे मांगे तो कोई भी मुझे मेरे पैसे देने के लिए तैयार नहीं है। मैं भी मेरा भी पति नहीं है, मैंने बच्चों की भी शादी की है, मुझे भी बहुत ज़रूरत थी। अब मेरे बच्चे भी मुझे ये कहते हैं कि तुमने अपने घर वालों को पैसे दे दिए, हमें नहीं दिए, मुझे ताने मिलते हैं। ये सब बातें बहन ने बताई है। इतना ही नहीं, दूसरी बहन ने भी यहाँ पे लाला जी का साथ दिया है। लाला जी ने ये भी बताया कि लोग मुझे टोंट कसते हैं, लोग मुझे यहाँ पर कहते हैं कि पिता की सेवा नहीं करता, माँ की सेवा नहीं की, कि जब मेरा टाइम था मैंने काफ़ी सेवा की है। और ये बात सच भी है, जब इनकी मदर बीमार थी उस वक्त जो अनीता जी है वो सेवा करती थी, बसंती के ही कहने पर अनीता जी ने वहाँ पर जाना छोड़ा था क्योंकि बसंती वहाँ लड़ती थी। और एक क्लिप भी, वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा उस वक्त चली थी कि बसंती किस तरीके का बिहेव कर रही है अपनी सास के साथ में, उसकी एक वीडियो बना दी थी बसंती की लड़की ने गलती से, जो कि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लोगों ने देख ली थी और उसके बाद में वो वीडियो अचानक से डिलीट करनी पड़ी। अब कहा यह भी जाता है कि जो बसंती है वो दादाजी को सिर्फ लालच में रखती है। ये भी लाला जी ने आज खोल दिया है कि मैंने कई बार पंचायत में भी और वैसे बोला है कि आप मेरे पास में रहो, लेकिन ये रहना नहीं चाहते, यानी कि उनके पिताजी रहना नहीं चाहते क्योंकि उनके हिसाब से ये लोग गरीब है, तो ये वो चाहते हैं कि जितना पैसा दादाजी के पास है वो वो पैसा उन लोगों को दे। इतना ही नहीं, बसंती काफ़ी फ़ायदा भी उठाती हुई नज़र आती है दादाजी की बीमारी के नाम पर, बच्चों की पढ़ाई के नाम पर, और भी इमोशनल अत्याचार करके लोगों से जो पैसे उन्हें आते हैं उसका भी फ़ायदा उनको काफ़ी ज़्यादा मिल रहा है। जैसे कि नौ हज़ार का यहाँ पर कूलर आ गया, उससे पहले अलमारी के भी पैसे किसी ने डलवाए थे, उससे पहले बीमारी के लिए भी कई बार लोग दे चुके हैं, बच्चों की पढ़ाई के लिए दे चुके हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पर आई है सामने, जो कि शुरू से ही आती हुई आ रही है। जब से मैं इनको देख रही हूँ दीपक की मृत्यु के बाद में, तो ये चीज़ें आती है, लोग इनकी हेल्प करते हैं। लेकिन क्या इस सिचुएशन में, क्या जब उनके यूट्यूब चैनल अच्छा खासा चल रहा है, बेटा बड़ा हो चुका है, कमाने के लायक हो चुका है, इस तरीके से लोगों से मदद मांगना दिखाकर ये क्या सही है या नहीं है, ये चीज़ें आप लोग मुझे बताइएगा। और ऐसे लोगों की मृत्यु मदद करने के चक्कर में लोग जो सही में जो ज़रूरतमंद होते हैं उनकी मदद भी नहीं हो पाती। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारी दुनिया में ऐसे लोग हैं जो सच में ज़रूरतमंद है, उनकी मदद नहीं हो पाती इस तरीके के लोगों की वजह से। अब बात करते हैं इससे आगे क्या हुआ। अब इसकी चीज़ की सफाई में बसंती ने एक शॉर्ट वीडियो डाली है इमोशनल करते हुए लोगों को, जहां पर वो अपनी ही वीडियो की एक क्लिप उन्होंने लगाई हुई है ऊपर और नीचे काफ़ी कुछ लिखा हुआ है। जो लिखा हुआ है पहले मैं वो पढ़ के बता देती हूँ और फिर इसके पीछे की गेम प्लानिंग भी आप लोग समझ जाइए कि क्या लिखा है। यहाँ पर लिखा हुआ है, दोस्तों इस वक्त हमारे साथ कोई नहीं है। जिन नंदों को के घर जाकर उनके बुरा वक्त में उनकी सेवा करी, वही पैसे और जमीन मांग रही है हमसे। हम कौन होते हैं इनको हिस्सा देने वाले? बाबूजी से मांगो ना। सास ससुर किसी की भी हालत में मैंने सेवा नहीं छोड़ी। दिन रात घर के मजदूर घर में मौजूद रहती थी। जब ये लोग क्यों नहीं आए सेवा करने? जब दीपक जी जिंदा थे तब पैसे नहीं मांगे, गए और अब बोल रही हैं कि हमने एक दो लाख रुपए तेरे पति को दिए थे, वापस कर। सब साथ मिलकर मेरे जीना मुश्किल कर दिया है। कल अगर मैं कोई गलत कदम उठा लेती हूँ तो इसकी जिम्मेदार ये सारे होंगे, क्योंकि मैं बहुत परेशान हो चुकी हूँ। मन में अजीब अजीब विचार आ रहे हैं। अभी तक अपने बच्चों के लिए जी रही हूँ। आप एक बार इस पोस्ट को ध्यान से देखो और इस पोस्ट को ध्यान से देखने के बाद आप पढ़ सकते हो तो आपको ये दिख रहा होगा कि पोस्ट में एक भी लिखने में मिस्टेक नहीं हुई है। अगर ये बसंती ने लिखा होता तो आप समझ सकते हैं कि क्या वो इतने अच्छे तरीके से लिख सकती है, जो इतनी शुद्ध हिंदी बोलती है, बिल्कुल हिंदी बोलती है, इंग्लिश उनको नहीं आती, बोलनी क्या लिखनी भी ढंग से नहीं आती, तो क्या वो इस तरीके की चीज़ें लिख सकती है और वो भी कोमा लगा के और एक दो लाख के बीच में इस तरीके से गैप दे के क्या वो लिख सकती है? यानी कि लिखा किसने है? उनके बच्चों ने, दोनों बच्चों में से कोई से ने लिखा है और शायद उम्मीद है कि लड़के ने लिखा है, क्योंकि लड़की भी लिखने में गलती कर देती है। तो अगर लड़का ये चीज़ लिख रहा है, लड़का होने के बावजूद अपनी माँ के लिए कि गलत विचार आ रहे हैं, मैं बहुत परेशान हूँ, मैं कुछ कर लूँ तो जिम्मेदार ये लोग होंगे। अब आप सोच सकते हैं कि यहाँ पे कितनी बड़ी गेम प्लानिंग की जा रही है, इमोशनल अत्याचार लोगों को किया जा रहा है। प्लीज़ जो लोग इमोशनल इससे हो रहे हैं कि आप कुछ मत कर लेना, ये मत कर लेना, वो मत कर लेना, उन्हें ये चीज़ समझनी चाहिए कि जिसका बेटा खुद उसकी माँ के लिए ये चीज़ें लिख रहा है कि मैं ये कर लूँगा, तो उनका गेम प्लान क्या होगा। ये सिर्फ लोगों को यहाँ पे इमोशनल किया जा रहा है और जिसकी वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं। अरे बताओ यार, बेचारे को कितना परेशान करा हुआ है कि मरने तक को तैयार है। तो ये बसंती के शब्द नहीं है, ये उनके बेटे के शब्द है जो उन्होंने लिखे हैं यहाँ पर। तो आप समझ सकते हैं किसी भी इमोशनल फैसला लेने से पहले या फिर इन चीज़ों को बढ़ावा देने से पहले थोड़ा सा सोच विचार से चीज़ें करनी चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि लोग इस पोस्ट के चक्कर में पैसे भी डलवाना शुरू कर दें और उस पैसे को किसी के पास ना जाए, इन्हीं के पास में जाए, तो उसका भी कोई फ़ायदा नहीं है। I hope आप लोग समझ गए होंगे कि किस तरीके से लोगों को पागल बनाया जाता है। तो चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.